दाभा स्थित अंतरभारती आश्रम के संस्थापक संचालक होम्योपैथिक विशेषज्ञ पूर्व प्राचार्य डॉक्टर मधुकर ज़िटे का मंगलवार 12 सितंबर को सुबह पौने पाँच बजे निधन हो गया। वह चौरानवे वर्ष के थे। वह अंतरभारती होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल और निदेशक के रूप में कार्यरत थे। रुग्णदेव भव इस आदर्श ब्रीद वाक्य को आदरणीय भाव ने क्रियान्वित किया और पूरे विदर्भ और महाराष्ट्र के हजारों रोगियों का इलाज किया। मंगलवार दोपहर उनका अंतिम संस्कार किया गया। दाभा में डॉक्टर भाऊ साहेब ज़िटे निर्मित उन्नीस में आंतरभारती आश्रम द्वारा विदर्भ का सबसे बड़ा होम्योपैथी चिकित्सालय, महाविद्यालय व गौशाला है। सामाजिकता की मिसाल यह आश्रम बना है। गरीबों की सेवा ही समाज सेवा मानते हैं, जिसका नहीं कोई उनका है भाव यह ब्रिज संस्थापक मधुकर उर्फ भाऊ साहेब ज़िटे का है। nagpur के समीप पुराना गांव दाभा अब शहर में तब्दील हुआ है। पहले यह क्षेत्र जंगल में बसा था, यहाँ पर कोई सुविधाएं नहीं थी, लेकिन बढ़ते शहर व आबादी से यहाँ पर सारी सुविधाओं का निर्माण हुआ है। समाज सेवक डॉक्टर मधुकर राव और बाला साहेब ज़िटे ने उन्नीस सौ उनसत्तर में आंतरभारती आश्रम की स्थापना की थी एवं 1975 में होम्योपैथी विद्यालय शुरू किया। यह आश्रम करीब 10 एकड़ जमीन पर बसा है। दाभा गांव में इसका प्रभाव देखने को मिलता है। मधुकर राव को सभी विद्यार्थी डॉक्टर व रोगी भाव के नाम से पुकारते हैं। भाव ने यहाँ पर एक होम्योपैथी चिकित्सा विद्यालय का निर्माण किया है, जो विदर्भ में सबसे बड़ा है। यहाँ पर गरीब लोगों का उपचार व छात्रों को विद्यालय में प्रवेश दिया जाता है। मात्र पचास रुपए में रोगियों की जांच कर कम दाम में औषधि दी जाती है। पचास साल में हजारों लोग यहाँ से ठीक होकर गए हैं। वहीं हजारों युवक डॉक्टर भी बने। यही यहाँ की विशेषता है। आश्रम में रोगियों के लिए कुटिया बनाई गई है, जहाँ पर लगभग 50 रोगियों की रहने की व्यवस्था है। जनरल वार्ड आज भी पुराने जमाने जैसा आकर्षित घर में बनाया गया है। अन्य रोगियों के लिए अलग अलग कुटियों का निर्माण किया गया है। आश्रम में योगासन भी करवाया जाता है। अंतरभारती आश्रम स्वावलंबन के सिद्धांत पर आधारित है। यहाँ के रोगियों निसर्ग उपचार की विधि से तैयार किया गया खाना दिया जाता है। यह सब भाऊ ज़िटे का कार्य है। आश्रम में सर्वधर्म का सम्मान होना यह विशेषताओं में एक है। भाऊ ज़िटे पहले तो होम्योपैथी डॉक्टर बने, जिनके पास दूर दराज से रोगी आते। एलोपैथी डॉक्टर ने ऑपरेशन का उपचार बताया, उस रोगी को बिना ऑपरेशन के ही ठीक कर घर भेजते थे। साथ ही गौरक्षा भी करते हैं। उनके पास अभी तकरीबन 27 मवेशियां हैं, जिनकी सेवा करते हैं। गाय का दूध रोगियों को पिलाते हैं। यहीं पर डेयरी का निर्माण कर दूध से निर्मित सभी वस्तुएं बनाई जाती है। यहाँ पर काम करने वाले सभी डॉक्टर कर्मचारी गौरक्षक सेवा भाव के रूप में ही कार्य करते हैं। सन उन्नीस सौ उनसत्तर में अंतरभारती आश्रम का रजिस्ट्रेशन भाव ने किया। वह उन्नीस में होम्योपैथी कॉलेज शुरू किया। करीब 50 साल से यह आश्रम निरंतर गरीबों की सेवा दे रहा है। आश्रम में बड़े बड़े राजनीतिक हस्तियों ने भेंट दी। विदर्भ वीर जामवंतराव धोटे, पूर्व मंत्री नाना साहेब एम्बड़वार अक्सर यहाँ आकर निवास करते थे। अंतरभारती आश्रम में गौरक्षण भी है। सालों से यहाँ पर गौमाताओं को पाला जा रहा है व रक्षण कर रहे हैं। गौशाला में सत्ताईस मवेशियां हैं। साठ लीटर दूध निकलता है जो रोगियों को पिलाया जाता है। दो कर्मचारी गौशाला को संभालते हैं। यहाँ पर शुरुआती दौर में सैकड़ों मवेशियां थी, अब 27 मवेशियों का पालन किया जाता है। खास बात यह है कि गाय के गोबर से यहाँ पर गोबर गैस बनाया गया। कुछ साल इसका प्रयोग किया गया, लेकिन अब बंद है। गाय से निकले दूध से विविध पदार्थ बनाया जाता है। यहाँ पर डेयरी है, घी, दही, पनीर जैसे वस्तुएं का निर्माण कर रोगियों को खाने देते हैं। आश्रम के संस्थापक मधुकर उर्फ भाऊ साहेब ज़िटे का चौरानवे साल में देहांत हुआ, जो कि बड़ी दुखद बात है। बुढ़ापे के कारण उनके स्वास्थ्य भी कुछ ठीक नहीं रहती थी। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।